राम राम दोस्तों, मैं ArunKumar Direct Vedic Remedy सीधा ज्योतिषीय समाधान चैनल में एक बार फिर से आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज चर्चा करेंगे बुध और शुक्र की युति की। मतलब बुध और शुक्र जब कुंडली में एक ही भाव में होते हैं तो क्या संकेत मिलते हैं, जिसे लक्ष्मी नारायण योग भी कहते हैं। Venus and Mercury conjunction in your horoscope. तो बुध को अगर समझें तो बुध आपकी बुद्धि का कारक है, बुद्धिमत्ता, इंटेलिजेंस, सीखने की अक्षमता, याददाश्त, मेमोरी, इनका कारक बुध है। आपकी वाणी, संवाद अक्षमता, कम्युनिकेशन स्किल्स, किसी भी तरह का कम्युनिकेशन, लिखना, पढ़ना, बोलना, ये बुध के कारकताओं में आता है। सूचनाओं और विषयों या किसी भी कार्य के विस्तार में जाना, डिटेल ओरिएंटेशन ऑफ एनीथिंग, इसका कारक बुध है। आपकी जिज्ञासा, आपका जो आलोचना का गुण है, आप कितने क्रिटिक हैं, ये बुध निर्धारित करता है। लोगों से, समाज से जुड़ना, कनेक्टिविटी एंड नेटवर्किंग, कहाँ क्या और कब कितना बोलना है, ये सब बुध सिखाता है। बुध चाइल्डहुड का कारक भी है, बचपने का, यूथफुलनेस का कारक भी है। आनंद, फन, ह्यूमर, लाफ्टर, ये सब बुध के कारकताओं में आते हैं। शुक्र को अगर समझें तो शुक्र कारक है सौंदर्य का, सुंदरता, आकर्षण का। जिन चीज़ों व कार्यों से आपको खुशी मिलती है, उन कार्यों को करने का जो लगाव होता है, पैशन होता है, वो शुक्र होता है। संबंध, संबंध बनाने की योग्यता, प्रेम संबंध, वैवाहिक संबंध या व्यावसायिक साझेदारियां, व्यावसायिक संबंध, इन सब का कारकता शुक्र के पास है। वैभव, ऐश्वर्य, भोग विलास, आराम और कंफर्ट प्रदान करने वाली जो चीज़ें हैं, ब्रांडेड वस्तुएं हैं, इन सब का कारकता शुक्र के पास है। शुक्र स्त्री वर्ग को रिप्रेजेंट करता है, both for male and females. स्त्रीत्व, फेमिनिटी का कारक है। कला और रचनात्मकता का कारकत्व भी शुक्र के पास है। Cinema, fashion, art, glamour, designing, dancing, painting, इन सब का कारकत्व शुक्र के पास होता है। शुक्र वेल्थ का कारक भी है, चाहे वो लिक्विड कैश के रूप में हो या गहने, जवाहरात, रतन के रूप में हो। कालपुरुष के जन्मांक में दूसरे घर का स्वामी शुक्र बनता है। बुध और शुक्र ग्रह आपस में परम मित्र हैं और दोनों ही नैसर्गिक शुभ ग्रह हैं, नेचुरल बेनिफिक प्लेनेट है। ये कुंडली के जिस भी भाव में होते हैं उस भाव में सौम्यता, सॉफ्टनेस जरूर आती है। मतलब उस भाव की चीज़ें प्राप्त करने में आपको बहुत ज़्यादा संघर्ष नहीं करना पड़ेगा। और दोनों ही ग्रह ज़्यादातर अपने आसपास ही होते हैं, बहुत दूर नहीं होते हैं। तो लगभग 35 से 40% लोगों की कुंडली में ये बुध शुक्र की युति मिल जाती है। बुध और शुक्र की युति का जो पूर्ण फल है वो तभी मिल पाता है जब दोनों घरों की जो डिग्री का अंतर है वो 12 डिग्री से ज़्यादा ना हो। बुध और शुक्र के अंशों का अंतर 12 डिग्री से ज़्यादा अगर होगा, जितना ज़्यादा होता चला जाएगा इस युति का फल उतना कम मिलेगा। बुध और शुक्र ऐसे ग्रह हैं जो आपके व्यक्तित्व पर सीधा प्रभाव डालते हैं। लगन आपका चाहे कोई भी हो, आपका व्यक्तित्व खुश मिजाज और हाजिर जवाब बनाते हैं बुध और शुक्र। आ, मतलब कि आपको बातचीत करने में आनंद आएगा लोगों से लोगों से मिलने जुलने में, और लोग आपकी ओर आकर्षित होंगे, आपसे बातचीत करके वो खुश होंगे। आपकी जो वाकपटुता है, कम्युनिकेशन स्किल, वो आपके संबंध बनाने में सहायक होगी और बातचीत जो होगी आपकी उसमें आक्रामक एग्रेशन नहीं होगा, आपकी वाणी में मधुरता होगी। आपकी संवाद अक्षमता, गुड कम्युनिकेशन स्किल से व्यवहार जो होगा आपका, अच्छे व्यवहार से आपके संबंध अच्छे बनेंगे और उससे आपको प्रोफेशनली फ़ायदा होगा, चाहे आप व्यापार में हैं या नौकरी में हैं, आपके जो अच्छे व्यवहार से अच्छे संबंध बनेंगे उससे आपको लाभ होगा। इसीलिए इसे लक्ष्मी नारायण योग कहते हैं। उन इन्हीं गुणों की वजह से आपको आपकी जो वेल्थ है वो बढ़ेगी। बुध जो होता है वो आपकी लर्निंग है और शुक्र आपकी वेल्थ है। तो बुध शुक्र की युति में लर्निंग ही आपकी वेल्थ बन जाती है। जितनी आपकी लर्निंग बढ़ेगी उतनी आपकी वेल्थ बढ़ेगी। बुध और शुक्र की युति अगर है आपके होरोस्कोप में तो ज़्यादा आलोचनात्मक व्यवहार नहीं करना चाहिए, एनालिटिकल भी बहुत ज़्यादा नहीं होना चाहिए। MERCURY जो है, Mercury is the art of being happy, ये आपके जो ह्यूमर है, फन फैक्टर है, उसको रिप्रेजेंट करता है। जितना आप खुश रहेंगे उतनी आपकी वेल्थ बढ़ती चली जाएगी। घरों की युति में जो ग्रह कम डिग्री का होता है वो ज़्यादा डिग्री वाले ग्रह को अपने गुणों से ज़्यादा प्रभावित करता है। तो अगर बुध मान लीजिए कि कम डिग्री के हैं इस युति में, बुध मान लीजिए 10 डिग्री के हैं और शुक्र अगर 15 डिग्री के हैं, तब आपके जो रचनात्मक कार्य, रचनात्मक कार्यों में और आपके कलात्मक कार्यों में, लव एंड रिलेशनशिप्स में संबंध बनाने की जो शुरुआत होगी वो आपकी संवाद अक्षमता से होगी। आपकी जो राइटिंग और स्पीकिंग एबिलिटी है, मतलब कम्युनिकेशन स्किल है, वो आपके संबंधों का आधार बनेगी। वाकपटुता जो है आपका, यानी कि संवाद अक्षमता, गुड कम्युनिकेशन स्किल, वो आपका पैशन बन जाएगा। अच्छे businessman, public public relation managers, मतलब किसी भी तरह का मैनेजर और business consultant, motivational speakers, financial adviser, sales and marketing counsellors, IT sector, data analyst, painting, singing, इन सब प्रोफेशंस के लिए बुध और शुक्र की ये युति जिसमें बुध कम डिग्री के हों ज़्यादा अच्छा फल देती है। इसके विपरीत अब मान लीजिए कि अगर शुक्र कम डिग्री के हैं और बुध ज़्यादा डिग्री के हैं, मतलब शुक्र आठ डिग्री के हैं और बुध चौदह डिग्री के हैं, तब आपकी रचनात्मकता ज़्यादा दिखेगी, आपकी बुद्धिमत्ता, संवाद अक्षमता, बढ़ेगी जितने आप क्रिएटिव होंगे। जितने ज़्यादा क्रिएटिविटी आपके अंदर होगी उतनी आपकी कम्युनिकेशन स्किल बढ़ती चली जाएगी। आपका जो कम्युनिकेशन होगा वो शांत होगा, स्वीट कम्युनिकेशन होगा। रिलेशंस में आप लॉजिकल होंगे, सामने वाले को भी बोलने का मौका देंगे, उसकी भी बात आप सुनेंगे। आर्ट और क्रिएटिविटी के जो फील्ड होते हैं, art and cinema, glamour, fashion और इसके अलावा स्त्रियों से संबंधित चीज़ों का जो व्यापार रहता है, ब्यूटी पार्लर्स, डिज़ाइनिंग और जो होटल इंडस्ट्री है, इनके अंदर भी ये युति अच्छा काम करती है जब शुक्र कम डिग्री के हों। बुध और शुक्र की जो युति है, ये युति बुध, शुक्र और शनि के लग्नों में अच्छा फल देती है। यानी कि यदि आपका लगन वृष है, तुला है या मिथुन या कन्या लगन है, मकर या कुंभ लगन है और सूर्य का लगन सिंह लगन में भी ये अच्छा प्रभाव दिखाती है। बुध और शुक्र इन लगनों में अपनी दशा अंतर्दशा में अच्छा फल देते हैं, वो वहाँ पर कारक ग्रह होते हैं, शुभ ग्रह होते हैं। इसके विपरीत यदि आपका लगन कर्क है, मेष या वृश्चिक लगन है, धनु या मीन लगन है, तो इन लगनों में बुध और शुक्र अकारक होते हैं, तो इनका इतना अच्छा फल देखने में नहीं मिलता है। बुध और शुक्र की युति जिस भाव में बनती है उस भाव की चीज़ों का फल ज़्यादा मिलता है। जैसे अगर ये युति दसवें भाव में है तो कैरियर, चाहे वो व्यवसाय हो या नौकरी हो, उसमें आपकी जो गुड कम्युनिकेशन स्किल है, नेटवर्किंग और कनेक्टिविटी की ताकत है, आपकी अच्छे संबंध बनाने की योग्यता है, इनसे आपको तरक्की मिलेगी। अगर ये युति पहले भाव में है तो आपका व्यक्तित्व आकर्षक व प्रभावशाली हो जाएगा, आपका व्यक्तित्व ही आपके लिए भाग्यशाली साबित होगा। दूसरे और ग्यारहवें भाव, क्योंकि फाइनेंस आर्थिक भाव हैं, पैसों से संबंध रखते हैं, तो इनमें भी ये युति अच्छा फल देती है। केंद्र और त्रिकोण के जो भाव हैं, पहला, चौथा, सातवां, दसवां और पंचम और नवम भाव, इसके अलावा दूसरे और ग्यारहवें भाव में ये युति बहुत अच्छा फल देते हुए पाई जाती है। तीसरे भाव में बुध ज़्यादा प्रभावशाली हो जाते हैं, बुध ताकतवर हो जाते हैं। और दूसरा कि जो लग्जरी और कंफर्ट का जो कारक है शुक्र, वो तीसरा भाव परिश्रम का होता है, उसमें असहज महसूस करता है, इसलिए तीसरे भाव में ये युति इतना अच्छा फल नहीं दे पाती है। और जो तिर्यक भाव होते हैं छः, आठ, बारह, वहाँ भी इसके परिणाम अच्छे नहीं होते। छठे भाव में भी बुध प्रभावशाली होता है, क्योंकि काल पुरुष की जो कुंडली होती है मेष लगन की नेचुरल जोड़ी है, उसमें बुध छठे भाव के स्वामी बनते हैं। शुक्र वहाँ डिस्प्यूट्स और जो रुकावटें हैं छठे भाव की, उनके कारण असहज महसूस करता है। कन्या राशि हो या छठा भाव हो, वहाँ में बुध शुक्र की युति का प्रभाव वहाँ अच्छा नहीं मिलता, क्योंकि वहाँ नीच भंग तो ज़रूर होता है। बुध कन्या राशि में उच्च के होते हैं, शुक्र कन्या राशि में नीच के हो जाते हैं, लेकिन फिर भी नीच भंग होने के बाद भी बुध का जो डिटेल ओरिएंटेशन है, कन्या राशि डिटेल ओरिएंटेशन की होती है, आलोचना की होती है, एनालिसिस की होती है, तो उसकी वजह से स्वभाव में गलतियां निकालना किसी की भी चीज़ की, आलोचनात्मक जो व्यवहार है वो बढ़ जाता है। उसकी वजह से संबंधों में तनाव होता है, मतलब शुक्र वहाँ परेशान होता है। इसलिए कन्या राशि हो या छठा भाव हो, उसमें बुध शुक्र की युति इतना अच्छा फल नहीं देती। इसी तरह मीन राशि में शुक्र उच्च के होते हैं लेकिन बुध नीच के हो जाते हैं, नीच भंग वहाँ भी बनता है। तो चाहे मीन राशि हो या बारहवें भाव में ये युति हो, वहाँ भी ये अच्छा परफॉर्म नहीं कर पाती है, क्योंकि बुध मीन में नीच होते हैं। नीच भंग भी हो तो भी बुध की बुद्धिमत्ता जो है वो घटती है और ख्याली पुलाव जो है वो ज़्यादा बनते हैं। वाक पटुता जो जिसको कहते हैं, संवाद अक्षमता, गुड कम्युनिकेशन स्किल, वो घट जाती है। इसी तरह अगर ये युति अष्टम भाव में बनी हुई है तो गुप्त संबंधों की तरफ ले जा सकती है, भोग विलास में जो लिप्तता है वो ज़्यादा रहेगी। चंद्र और मंगल की जो राशियां हैं, मेष और वृश्चिक राशि और कर्क राशि, इसमें ये युति अच्छा फल नहीं दे पाती है। बुध के लिए तो ये शत्रु राशियां हैं, शुक्र के लिए भी ये राशियां इतनी मित्रवत नहीं हैं। धनु राशि में भी इस युति का फल एवरेज ही मिलता है, बहुत ज़्यादा अच्छा नहीं मिलता है। सिंह राशि में ये युति अच्छा फल देती है क्योंकि बुध की तो ये मित्र राशि है और शुक्र की शत्रु राशि ज़रूर है, लेकिन सिंह राशि में आर्ट और क्रिएटिविटी का एलिमेंट होता है, क्योंकि सिंह राशि काल पुरुष के जन्मांक में पंचम भाव में पड़ती है, तो शुक्र इसमें एंजॉय करता है, अच्छा फल देता है। तो सिंह राशि में ये युति अच्छा फल दे सकती है। कुल मिलाकर दोस्तों, शुक्र बुध की जो युति है, अगर मिथुन लगन है आपका, कन्या लगन है, वृष या तुला लगन है, मकर कुंभ लगन है या सिंह लगन है, मतलब सूर्य बुध शुक्र और शनि के लगनों में ये अच्छा फल देती है। और यदि ये केंद्र या त्रिकोण में बनी हुई है, पहले चौथे सातवें दसवें भावों में, पंचम या नवम भावों में या दूसरे या ग्यारहवें भावों में भी बनी हुई है तो बहुत अच्छा फल देती है। और अगर ये युति वृष या तुला राशि में है, मकर या कुंभ राशि में है, मिथुन या सिंह राशि में है, तो ये युति बहुत अच्छा फल देती है। इसके विपरीत कर्क लगन, मेष लगन, वृश्चिक लगन, धनु लगन और मीन लगनों में ये युति अच्छा फल नहीं देती है। तीसरे छठे आठवें बारहवें भाव में भी ये युति अच्छा फल नहीं दे पाती है। मेष, वृश्चिक, कर्क, धनु, कन्या और मीन राशियों में भी ये युति अच्छा परफॉर्म नहीं कर पाती है। आज के लिए बस इतना ही। राम राम।